बुटान हेलिकॉप्टर क्रेश में कांगडा जिले के शहीद हुए ननाओ के जाबांज लेटिनेंट कर्णल रजनीश परमार का राज के सम्मान के साथ अंतिम संसकार कर दिया गया काफी संख्या में लोगों निन्नमांखों से शहीद को अंतिम विदाई दी वही स्वास से मंत्री विपिन परमार ने शहीद लेटिनेंट कर्णल रजनीश परमार को श्रधांज ली दी जीहां आपको बता दे कि भुतान हेलिकॉप्टर क्रैश में शहीद हुआ ननाव सुलै का जाबाज लेटिनेंट कर्णल रजनीश परमार तिरंगे में लिपट कर अपने गाउं पहुँचे जैसे ही गाउं में शहीद की पार्थिव दे पहुँची हर आख नम हो गई आपको बता दे कि दिल्ली से शहीद लेटिनेंट कर्णल रजनीश परमार की पार्थिव दे होटल्टा कैम्प में पहुँची यहां पर सीना के अधिकारियों जवानों ने श्रधांजली दी इसके बाद पार्थिव दे को शहीद रजनीश परमार के गाउं ले जाया गया जहां परक्षिना महादेव में लोगों ने शहीद के अंतिम दर्शन किये इसके बाद शहीद का राजकिय सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया बेटे अभिराज परमार ने शहीद को मुख्य अगनी दी परदेश स्वास से मंत्री विपिन सिंग परमार ने परदेश सरकार की और से शहीद लेटिनन व्लजनीश कुमार को श्रद्धा सुमन अर्पित किये परमार ने कहा कि यह बहुती दुख की गड़ी है उन्होंने कहा कि उनके गाउ में इस प्रकार की घटी गटना में अपने गाउ का एक जावाज युवक होया है परमार ने शोकस्तम परिवार के प्रती अपनी समेधनाई व्यक्त करते हुए परिवार को दुख की घड़ी सहने की भगवान से प्रात्ना की आज बड़े ही दुख्ती बात है कि अमारे सिलाते के सेना में जो अभिकारी थे लेक्टिगेंट करनर रजनी सिंग परमार उनकी दुख्डाई हेलिकॉप्टर में प्रुभटना में अमरिकी हुई है अदवान उनकी आत्वा को शांती देख शोग संतप्ट परिवार को इस कष्ट भरे क्षणों को सहन करने की हिम्मत दे भारसरकार की तरफ से वह विशेश करके हिमाचल परदेश सरकार की लोग से शिरी जैरान ठाकुजी की तरफ से इतने शद्धानजली स्रद्धा सुमन जीत सरमनी के रूट न यहां पर अर्टित की है तो इस बहुती जुगदाई कहला है मैं भगवाल के चरणों में दिवंगत आत्मा को स्थान मिले यही मैं इश्वर से कामना करें जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और फानेस बैंक्वेट आल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यू फो वेडिं, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस ब्रबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घर्नेवाद